दोस्तों, आज हम जब भी राजा महाराजाओं के इतिहास के बारे में जानते हैं तब राजा अपनी रानियों के पास हफ्तों व महीनों के हिसाब से जाते थे, मगर इतिहास में राजाओं की एक से अधिक शादियां करने के पीछे सबसे बड़ा सवाल उठता है कि आखिर Raja Maharaja इतनी शादियां क्यों करते थे। तो चलिए दोस्तों, आज जानते हैं कि Raja Maharaja एक से अधिक शादियां क्यों करते थे। इसके पीछे कई वजह छुपी है जो इस प्रकार है। पहला कारण, हम राजा महाराजाओं की अनेक शादियों के बारे में बात करें तो इसका पहला कारण था कि राजा कई कुनबों का राजा होता था। कई कुनबों का राजा होने के कारण राजा पर इन शादियों से आर्थिक प्रभाव भी नहीं पड़ता था। राजा इतने सक्षम होते थे कि वो एक से अधिक रानियों को रख सकते थे। दूसरा कारण, राजा एक राज्य का राजा होता था, उसके आदेश पूरे राज्य में सर्वमान्य होते थे। यही कारण है कि राजा को जब अपने राज्य में कोई स्त्री पसंद आती तो वो उससे विवाह प्रस्ताव भेज देते थे। राज्य का राजा होने के चलते उनके पास सभी अधिकार होते थे। बिना भय के राजा किसी भी स्त्री को शादी के लिए मजबूर कर सकता था। राजा के एक आदेश के बाद लड़की की पसंद नापसंद कुछ नहीं समझी जाती थी, बस राजा के आदेश की पालना करनी होती थी। तब प्रजा के लोग इस बात के लिए खुश होते थे कि उनकी बेटी को राजा ने पसंद किया, क्योंकि उन्हें राजा के दरबार में शादी के बाद छोटा मोटा पद दे दिया जाता था। यही कारण था कि तब Raja Maharaja कई शादियां रचा लेते थे। तीसरा कारण, इतिहास के अनुसार हर राजा अपने महल में नृत्यकियों के नृत्य का आयोजन करवाता था। इस दौरान उन नृत्यकियों के नाच के बाद जब राजा को नृत्य की पसंद आ जाती तब वो उसके साथ विवाह रचा लेते, क्योंकि बिना शादी किसी के साथ सोना अमर्यादित मानते थे। उनका दरबार में मान होता था, बस इसी को बनाए रखने के लिए वो शादी कर लेते थे। चौथा कारण, एक साम्राज्य के दरबार में जन्म लेने के कारण राजा अपनी हर इच्छा को पूरा करना उनकी आदत बन जाती थी। हर राजा को अपनी प्रजा में मौजूद सुंदर लड़कियों को पाने की चाहत होती थी। अपनी प्रजा में सुंदर लड़कियों को पाने के लिए वो उनसे शादी कर लेते, जो उनके लिए सबसे आसान तरीका रहता था, क्योंकि एक बार शादी के बाद उन्हें कैसे रखना है इसकी चिंता दरबार के नौकर चाकर पर होती थी। पांचवा कारण, पांचवें कारण को राजा द्वारा की गई ज्यादा शादियों का सबसे बड़ा कारण मान सकते हैं, क्योंकि यह वो दौर था जब महिलाओं के प्रति कोई अधिकार नहीं थे, क्योंकि तब राजा का खुद का संविधान होता था। यही कारण है कि राजा अपनी इच्छा के अनुसार किसी से भी व कितनी भी शादियां कर सकता था। लोगों की सोच बस राजा के आदेश का पालन करने तक ही सीमित रहती थी। एक प्रजा का शासक होने व धन से पूर्ण होने कारण राजा अधिक शादियां कर लेते थे।
यदि किसी प्रजा के राजा के संतान नहीं होती तब राजा संतान को पाने व अपने राज्य उत्तराधिकारी पाने की लालच में कई शादियां कर लेता था। राजा महाराजाओं के समय एक राजा दूसरे राज्य के राजा से ज्यादा महान दिखने के लिए भी एक दूसरे से हर मामले में प्रतिस्पर्धा में लगे रहते थे कि किस राजा की कितनी सुंदर पत्नियां हैं। बस अपना नाम बनाने व दूसरे राज्य के राजा को नीचा दिखाने के चक्कर में यह कई शादियां कर लेते थे। साथ ही राजा युद्ध की संधियों को निभाने के लिए भी कई शादियां कर लेता था। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही हिस्टोरिकल वीडियोस के लिए हमारी चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।